नमस्कार दोस्तों, मैं निशांत एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नया फाउंटेन पेन लेकर। ये फाउंटेन पेन है स्नाइडर का वोएज फाउंटेन पेन। इस तरह के रैपर में आता है और प्राइस यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ, दो सौ पंद्रह रुपये का है ये और मेड इन जर्मनी है। थोड़ा सा प्राइस इसलिए भी बढ़ जाता है कि मेड इन जर्मनी है। इंडिया में ही फाउंटेन पेन बने तो काफ़ी सस्ता हो सकता है, लेकिन ये जर्मनी से बन के आता है। और ये देखिए, ये है फाउंटेन पेन, स्ट्रेट लुक के साथ मिलता है, बिल्कुल सिंपल सी प्लास्टिक आपको मिलती है। ये देखिए किस तरह से इसकी कैप है, ये प्लास्टिक की कैप है और यहाँ फिट की गई है। पीछे की तरफ आप देख सकते हैं बार कोड लगा हुआ है, मेड इन जर्मनी इसके ऊपर लिखा हुआ है स्नाइडर डॉट कॉम के साथ। ये कैप इस तरह की आपको ब्लू कलर में कैप मिलती है और ये फाउंटेन पेन है। तो देख सकते हैं ये डिज़ाइन बनाया गया है इसके ऊपर, ये प्रिंटिंग है बेसिकली प्लास्टिक के ऊपर। तो इस तरह की भी प्रिंटिंग में आपको डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन इस फाउंटेन पेन में आपको मिल जाते हैं। पीछे की तरफ ये देखिए स्लाइडिंग जो पीछे फिटिंग दी गई है बैरल के पीछे, ये इस तरह की आपको मिलती है। और ये प्लास्टिक यहाँ पे ठीक ठाक प्लास्टिक है, बहुत अच्छी प्लास्टिक नहीं कही जाएगी। दो सौ पंद्रह रुपये का फाउंटेन पेन आपको मिलता है, कैप और ये बैरल, इसको अलग रख देते हैं। यहाँ पे देखिए एक डमी कार्ट्रिज आपको मिलती है। एक्चुअल में इसके साथ एक कार्ट्रिज और आती है इस तरह की, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए स्नाइडर लिखा हुआ है, तो ये वाली कार्ट्रिज आपको इसके साथ मिलेगी ऐसे अंदर डली हुई। तो अब बात कर लेते हैं सेक्शन की। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सेक्शन है ब्लू कलर का और ये सॉफ्ट ग्रिप आपको मिलती है ट्राइपॉड ग्रिप के साथ। हल्का सा कर्व यहाँ पे दिया गया है जिससे कि हाथ में आराम से फिट हो जाए और लंबे समय तक आप लिख पाएँ। हालांकि प्लास्टिक का पूरा सेक्शन है और इसमें निब देखिए आप, निब आपको स्टेनलेस स्टील का मिलेगा। और अगर आप पॉइंट देख पा रहे होंगे तो बटरफ्लाई पॉइंट है इसमें निब के अंदर। इसमें जो अलग से टिप वेल्ड की जाती है वो नहीं है। तो इसका एडवांटेज ये है कि सस्ता पड़ता है और जल्दी से बन जाता है। तो ये इन सस्ते स्नाइडर के फाउंटेन पेन में आपको बटरफ्लाई टिप मिलती है। जैसा कि एक मैंने पहले रिव्यू किया था, ये दूसरा है फाउंटेन पेन, इसके अंदर भी आप देख सकते हैं टिप सेम बटरफ्लाई टिप आपको इसके अंदर भी मिल जाएगी। ये देखिए सेम उसी तरह की मिल जाएगी। ये मीडियम साइज़ का निब है और इसकी फीड देखिए इस तरह की फीड मिलती है। और जो दूसरा फाउंटेन पेन मैंने रिव्यू किया था उसकी फीड कुछ इस तरह की होती है। तो दोस्तों लगभग लगभग निब आपको सेम उसी तरह का मिल जाता है। शेप थोड़ी सी डिफरेंट है लेकिन दोनों बटरफ्लाई निब हैं। इनका एक राइटिंग सैंपल भी लेंगे और देखेंगे कौन सा ज़्यादा स्मूथ है या फिर कोई डिफरेंस है या नहीं है। और अब मैं इसके अंदर ये जो हमारे पास कार्ट्रिज है इसको फिट कर लेता हूँ। कार्ट्रिज फिट करने के लिए कुछ नहीं करना, आपको कार्ट्रिज लेना है और सीधे से अंदर ऐसे पुश कर देना है। एक टिक से आवाज़ आएगी, यानी कि पंक्चर हो जाएगी कार्ट्रिज और कार्ट्रिज आपकी फिट हो गई और ink आपका स्टार्ट हो जाएगा फ्लोइंग इनटू the nib. तो दोस्तों ये अब एक राइटिंग हम सैंपल ले लेते हैं और फिर हम मिलते हैं फाइनल वर्डिक्ट के साथ।
तो दोस्तों अब बात करते हैं फाइनल वर्डिक्ट की। यहाँ पे आप राइटिंग देख सकते हैं, खूबसूरत सी राइटिंग इन दोनों फाउंटेन पेन से आती है। नीचे की तरफ मैं दिखाता हूँ, मैंने एक लाइन इस पुराने वाले फाउंटेन पेन से भी लिखी है। यहाँ पे देखिए आप, इस तरह की राइटिंग इन दोनों फाउंटेन पेन से आपको मिलने वाली है। दोनों लगभग लगभग एक जैसे से ही हैं, जो चाहे आप बाई कर सकते हैं। इसका मैं रिव्यू कर चुका हूँ ऑलरेडी, वो आप नीचे लिंक पे जा कर के आप चेकआउट कर सकते हैं। और ये फाउंटेन पेन है वोएज, तो देखने में काफ़ी सुंदर सा है और काफ़ी मतलब है तो स्ट्रेट सा, लेकिन ये डिज़ाइन अगर एक student हो तो उसको पसंद आराम से आ जाएगा। और निब की बात की जाए तो निब जैसा कि मैंने बताया है, इसमें Butterfly Nib होता है, आगे से मोड़ दिया जाता है। थोड़ा सा राइट साइड में स्क्रैचीनेस होने का डर रहता है, लेकिन ये फील नहीं होता। अगर आपका पेपर अच्छा है, जिस तरह की ये classmate की नोटबुक है, अगर इस पर आप लिखेंगे तो वो चीज़ आपको फील नहीं होगी और आराम से आप लॉन्ग राइटिंग सेशंस वगैरह भी लिख सकते हैं। जिस हिसाब से ये फाउंटेन पेन बनाया गया है, ग्रिप सॉफ्ट है, तो आप काफ़ी टाइम तक इस फाउंटेन पेन से लिख सकते हैं। और इसके पीछे आप कैप भी पोस्ट कर सकते हैं। अगर हाथ लंबा है तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं। मुझे आदत नहीं है कैप पोस्ट करके लिखने की, तो मुझे ऐसे ही फाउंटेन पेन अच्छा लगता है। देखिए दोनों फाउंटेन पेन काफ़ी अच्छे हैं, सस्ते हैं, दो सौ ढाई सौ की रेंज में दोनों फाउंटेन पेन मिल जाते हैं। प्रॉब्लम एक जो सबसे बड़ी इस फाउंटेन पेन के साथ आती है, वो मुझे इस फाउंटेन पेन के साथ भी आई थी है, वो है स्टार्टिंग में ink का फ्लो। जब आप पहली बार इसमें कैटरेज डालते हैं तो ink टिप तक नहीं पहुंचता और काफ़ी मुश्किल और काफ़ी जद्दोजहद आपको करनी पड़ती है टिप तक ink पहुंचाने के लिए। अगर आपका भी कोई ऐसा एक्सपीरियंस हो इनके बारे में तो ज़रूर शेयर कीजिएगा, नीचे कमेंट ज़रूर लिखिएगा। बाकी फाउंटेन पेन ओके है, चलने में ठीक है, मतलब अगर कहा जाए तो स्मूथ भी है, लेकिन एक थोड़ा सा डर जो है वो साइडवे स्ट्रोक में ही रहता है। हालांकि अगर आपका कॉपी अच्छी है, आपकी नोटबुक अच्छी है, तो वो प्रॉब्लम भी आपको नहीं आने वाली है। देखने में आप देखिए राइटिंग के ऊपर कंट्रोल भी रहता है, जिस तरह का निब है, Butterfly Nib है, हालांकि बहुत अच्छे निब नहीं होते, लेकिन फिर भी जर्मन इंजीनियरिंग के साथ काफ़ी अच्छा इन लोगों ने स्मूथ निब बनाया है। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं इसी तरीके से आपके लिए नए नए वीडियो बनाता रहूँगा। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।